मेरा नाम तारक अगरवाल है, मेरा जनम मेरट के एक सब्रहंत और संयुक्त परिवार में हुआ, संयुक्त परिवार में समय कभी जाता है, पता ही नहीं चलता है, जीवन का पईया निरंतर घुमता रहता है, कभी सुख तो कभी दुख, मेरे पापा की दवायों की दुकान थी जो किनी कारणवश 2007 में बंद हो गए उसी साल उन्हें हाट अटेक भी हुआ इन सब की वज़े से मैं बच्पन में ही समझार बन गया मेरे लक्ष अपने परिवार का सहरा बनना था अच्छी पढ़ाई करके अच्छी डिगरी लेकर अच्छी नौकरी पाना ही मेरा धेय था मैंने और मेरी ममी ने बच्चों को टूशन देना शुरू कर दिया था इधर मेरे पापा को भी 2012 में नुएडा में एक रिस्सेदार की फैक्टरी में नौकरी मिल गई महीं मेरे पापा को कलकी जी का परसाथ का पैकेट मिला उनौने उसे पढ़ा अपनी पूजा में कलकी जी के महामंत्र का नाम गंगा जल की तरह मिला लिया साथ ही ममी को भी ऐसा ही करने को कहा अब मम्मी और पापा निरंतर अपनी पूजा में कलकी जी का महामंद का जाब कर रहे थे 2013 में मेरे पापा को फिर हाट अटेक आया मेरे पापा उस समय नुएडा में केले ही रहते थे जब कलकी जी की क्रिपा हुई थी उसी दिन मेरी मम्मी उनके पास गई हुई थी जिसे से पापा का सही समय पर इलाज हो पाया मैं उस समय बिटे के दुतिय वर्ष में था मैं और मेरी बहन मेरेट में ही रहते थे 2014 में मुझे पढ़ाई करते करते एक कमपनी में नौकरी मिल गई अच्छा वेतन नहीं था लेकिन घर की परिस्चित्यों को देखते हुए मैंने हा कर दी मेरी कमपनी गुडगाओं में थी मुझे तुरंथी नौकरी जोईन करनी थी और कॉलेज मेरट में अब आप समय जी गए होंगे कि मैं किस परिस्चित्यों में था 2015 में मेरे पापा को फिर हाट अटेक आ गया अब उनकी शारिरिक छमता इतनी नहीं थी कि वे नौकरी पर जा सके अब केवल मेरी ही कमाई पर घर निरबर था अभी हम समले भी नहीं थे कि 2016 में हमें पापा का बाईपास करवाना पड़ा अब मुझे अचानक से अजी वजी अनुभव आने शुरू हो गए जो निरंतर ही आये जा रहे थे ममी ने मेरी मौसी की बेटी प्रेंका दीदी से बात की उनका पूरा परिवार कलकी जी से जुड़ा हुआ था तब दीदी ने ममी को कलकी जी की लिला समझाई साथ ही उनको कलकी जी के साह् साहते भी भेजा मेरे अनुभव की गंभिरता को समझते हुए उन्होंने मामा जी श्री ओपी गुप्ता जी का नंबर ममी को दिया मामा जी ने ममी को कुछ अपचार बताए और उन्हें कलकी भक्तों के नंबर भी दिये जिसे से वैं अपने अनुभव पूछ सके और सत्संग ले सके यहां से कलकी जी की लिला शुरू ही मम्मी ने मुझे उनकी माला करने के लिए कहा पर पहले से ही इतना काम का प्रेशर था रोज नोड़ा से गुड़गाओं आना और जाना उसी में तो पाज घंटे लग जाते थे वैसे भी मम्मी हमसे बच्पन से ही हन्मान चालिसा, सरस्वती चालिसा और सुर्य बगवान का जल अटपन करवाती थी अब और पूजा बढ़ाना यह मेरे लिए संभव नहीं था इस उम्र में वैसे भी कहां पूजा पाड़ भाता है प्रन्तु कलकी जी को यह पसंद नहीं था उन्होंने साम, दाम, दन, भेद से मुझे अपना भक्त बना ही लिया यह प्रभू की अती विशिष क्रिपा मुझ पर और मेरे परिवार पर थी जो मैं उस समय समझ नहीं पाया बाद में कलकी जी के अनुभव के माद्यम से मुझे यह समझ आया प्रभू तो मेरे और मेरे परिवार को हर परिशानियों से निकालने के रास्ते दे रहे थे हमारे इस जनम के और पुर्व जनम के पापों को वह निरंतर किसी न किसी माध्यम से कटवाते चले गए प्रभु ने अनुभों में सामुहिक हवन में जाने के निर्देश दिये हमने कलकी जी के आयोजनों में जाना शुरू किया महां हमें खूप सत्संग मिलदा साथ ही मुझे भजन गाने को अउसर भी मिला प्रभु ने हमेशा अपना प्रिये काम कलकी बालबाटे का शुरू करने का निर्देश दिया हमने अपने घर पर ही बालबाटे का करवाने शुरू कर दी कलकी जी की असिम कृपा तो देखिये मुझे कलकी जी का साहित्य का काम करने का उसर मिला दिरे दिरे मैं मामा जी के सानिध्य में रहने लगा जब भी मेरी छुट्टी होती मैं मामा जी के पाथ जाकर काम करने लगा जो हर कलकी भक्ती की इच्छा होती वह मुझे बड़ी सहजिता से मिल गया मामा जी ने मुझे नेरंतर कलकी जी के कार्यों में लगाया जिससे मेरी वैभवता के रास्ते खुले उनके शब्द कठोर जरूर होते कभी-कभी हिर्दे पर अगहात करते थे पर वह केवल मेरा भला चाते थे अगर हम आलेश्य वस इसमें सतर्ता नहीं रखेंगे तो महीं पहुँच जाएंगे जह हम चले थे जो मामा जी बिल्कुल देख नहीं सकते थे अब मेरे परिवार को डॉक्टर हस्पताल के चक्करों से छुटकारा मिला प्रभु ने गुरगाओं में ही मुझे अपना मकान दिलवाया साथ ही गाड़ी भी दिलवायी मैं कलकी जी का मामा जी का हर साथ से अभार परकट करता हूँ जो उन्होंने मुझे उंगली पकड़ कर मुझे उचाईयों तक मोचा दिया मैं कलकी जी से परातना करता हूँ मेरा मन और बुद्धी हमेशा आपके कारों में लगी रहे जैश्री कलकी मैं कहता डंके की चोट पे आ गया संभल वाला मैं कहता डंके की चोट पे आ गया संभल वाला मेरा कल की है हजार हाथ वाला वो तीन दयाला कल की है हजार हाथ वाला मैं कहता डंके की चोट पे आ गया संभल वाला मेरा कल की है हजार हाथ वाला वो तीन दयाला कल की है हजार हाथ वाला जै कल की जै जगर्पते फदमापती जै रमापते दिन दयाला है रखवाला क्या मारेगा मारने वाला दिन दयाला है रखवाला कल की है हजार हाथवाला जै जरी कल की जै माता की कल की के नाम की जो भी द्वजा पहराएगा कल की के नाम की जो भी द्वजा पहराएगा उसका तो दीवन प्यारे सबल हो जाएगा भक्त तू सुब्रन कर ले तोड़ा सा धी रज धर ले कल की रटो रे सुबा शाम रे श्री कल की नाम जपने से कटे दुख तेरे अर्शु पर सबार है वो खडग लिए हाथ है वो भगतों की रखने को लाज हो श्री कल की नाम जपने से कटे दुख तेरे जै कल की जै जगत पते पदमापती जै रमापते जै कल की जै जगत पते पदमापती जै रमापते जै कल की जै जगत पते पदमापती जै रमापते